Hello everyone, welcome you all in my YouTube channel Unique Aviation. आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं turbofan Engine की। हम देखने वाले हैं कि turbofan Engine होता क्या है, इसमें हाई बाईपास रेशियो इंजन क्या होता है, लो बाईपास रेशियो इंजन क्या होता है, बाईपास रेशियो क्या चीज़ होती है, इसके अलावा कौन-कौन सी ऐसी खासियत है, कौन-कौन से ऐसे एडवांटेजेस हैं जिनके कारण आजकल के हर मॉडर्न एयरक्राफ्ट में हम turbofan Engine का यूज़ करते हैं। ये सारी चीज़ें हम वन बाई वन करके डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये वीडियो। सबसे पहली बात जो हमें जाननी है वो ये कि turbofan Engine भी एक gas turbine engine होता है, यानी कि इसमें भी कंप्रेसर, कंबस्टर्स और टरबाइंस होती हैं। ठीक है, खास बात इनके डिजाइनिंग में होती है। इनका यूज इसलिए किया जाता है ताकि इंजन को हम और ज़्यादा इफिशियंसी प्रोवाइड कर सकें। यानी कि हम करते क्या है, इंजन के थ्रू हम देखते थे कि जितना भी एयर जाता था वो कंबसन चैम्बर में जाता था, उसके बाद वो टरबाइन से टकराता था और वहां से हम पावर आउटपुट लेते थे। turbofan Engine में ऐसा नहीं करते हैं। ठीक है, करते क्या है हम, जितना एयर हम सक करते हैं उसका कुछ पार्ट ही हम कंबस्टर और टरबाइन तक देते हैं। ठीक है, बाकी एयर को हम इसके ऊपर से बाईपास कर देते हैं, यानी पास करा देते हैं। ऐसे इंजन्स को बोला जाता है turbofan Engine. ध्यान ये रखना है कि जितने एयर को आप कंबस्टर्स में डाल रहे हैं और उसके बाद टरबाइंस पर टकरा रहे हैं उसको बोला जाता है कोर, और जो एयर निकल जा रहा है बगल बगल से उसको बोला जाता है बाईपास एयर। ठीक है, अब आपके कोर के थ्रू यानी कंबस्टन चैम्बर और टरबाइन के थ्रू कितना एयर जा रहा है और कितने एयर को आप बाईपास कर देते हैं, इस रेशियो को बोला जाता है बाईपास रेशियो। और इस बाईपास रेशियो के बेस पर हम turbofan Engine को दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। पहला होता है लो बाईपास इंजन और दूसरा होता है हाई बाईपास इंजन। यानी कि लो बाईपास इंजन ऐसे इंजन को बोला जाता है जिसमें टू इस टू वन का रेशियो होता है, यानी कि आपके अंदर जाने वाले यानी कोर के अंदर जाने वाली एयर अगर एक गुना है तो उससे दोगुनी एयर को आप बाईपास कर देते हो, ऐसे इंजन को लो बाईपास इंजन बोला जाता है। इसी तरीके से अगर अंदर जाने वाली इंजन का जो एयर है अगर वो एक गुना आपके कोर में जा रहा है और उसका पांच गुना से ज्यादा एयर बाईपास हो जा रहा है तो ऐसे turbofan Engine को हाई बाईपास रेशियो इंजन बोला जाता है। अब एक खास बात जानने वाली ये है कि turbofan Engine, turbojet engine और टर्बोप्रॉप इंजन की कॉम्बिनेशन होती है। ठीक है, कैसे? आपने देखा होगा जो turbofan इंजन्स होते हैं उनमें सामने बहुत बड़े-बड़े फैंस लगे होते हैं जो प्रोपेलर की तरह काम करते हैं। ठीक है, और बाकी क्योंकि जो कोर है वो टर्बोजेट इंजन की तरह काम कर रहा है। इनकी कॉम्बिनेशन को हम यूज इसलिए करते हैं क्योंकि टर्बोजेट इंजन हाई स्पीड और हाई एल्टीट्यूड पे ज्यादा एफिशिएंट होता है और टर्बोप्रॉप इंजन लो एल्टीट्यूड और लो स्पीड पे ज्यादा एफिशिएंट होता है। तो इन दोनों का कॉम्बिनेशन यूज करके हम इन दोनों से ही ज्यादा एफिशिएंट इंजन बनाते हैं जिसको turbofan Engine बोला जाता है। खास बात ध्यान ये रखनी है कि इसके बाईपास एयर से ही हमें 80 टू 90% तक का थ्रस्ट मिल जाता है, यानी कि हम जो बीच का कोर यूज करते हैं वो सिर्फ उस पंखे को यानी फैन को घुमाने के लिए ही यूज करते हैं, उससे बहुत ही कम थ्रस्ट का प्रोडक्शन होता है। अब बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन हमारे दिमाग में ये आ जाता है कि अगर इतने कम एयर को हम कोर के थ्रू भेजते हैं तो वो इतने बड़े बड़े फैंस को प्लस इंजन की एसेसरीज को कैसे ड्राइव देता है। तो ध्यान रखिए, मॉडर्न turbofan Engine डबल या ट्रिपल spool का यूज करते हैं, ठीक है। ध्यान रखिए, spool का मतलब ये होता है कि जब एक सेट ऑफ टर्बाइन प्लस एक सेट सेट ऑफ कंप्रेसर्स एक शाफ्ट से ड्राइव लेते हैं तो उसको बोला जाता है वन spool. और इसी तरह से दो या तीन spool का यूज होता है हमारे मॉडर्न turbofan Engine में, ठीक है। ध्यान इसमें यह रखना है कि इनके शाफ्ट जो है वो कोएक्सियली एडजस्टेड होते हैं, ठीक है। कोएक्सियली कहने का मतलब एक मोटा शाफ्ट होता है जो कि हॉलो होता है और उसके अंदर से दूसरे और तीसरे शाफ्ट को निकाला जाता है, एडजस्ट किया जाता है ताकि इंजन को ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्पैक्ट बनाया जा सके। और क्योंकि ये बहुत ज़्यादा स्पूल्स के होते हैं, इस कारण से इनका कंप्रेशन रेशियो हाई होता है, ये ज़्यादा एयर को भी अंदर ले सकते हैं और ज़्यादा पावर को प्रोड्यूस कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमने turbofan Engine की पूरी तरीके से बात करी। आई होप कि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे रिगार्डिंग turbofan Engine. इसी तरह के ढेर सारे वीडियोस देखने के लिए एक बार हमारे प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिए। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करिए, share करिए, subscribe करिए, सब तक पहुंचाइए ताकि सबकी हेल्प हो सके। Thank you.